कहानी एक छोटे गांव की है, जहां अनीता और उसके पति रमेश रहते हैं। अनीता एक सीधी सादी गृहिणी है, जबकि रमेश थोड़ा अजीब, पागल स्वभाव का आदमी है। गांव के लोग उसे पागल रमेश के नाम से जानते हैं। उसकी हरकतें उसे समाज में एक मजाक का पात्र बना देती है और उसका व्यवहार अक्सर विचित्र होता है। कहानी की शुरुआत। अनीता के लिए रमेश का यह पागलपन शुरू में बहुत चुनौतीपूर्ण था। शादी के बाद उसे उम्मीद थी कि रमेश एक जिम्मेदार और समझदार पति साबित होगा, लेकिन धीरे धीरे उसकी हरकतें उसे मानसिक रूप से थका देती है। वह बिना कारण जोर जोर से चिल्लाता, गलत समय पर हंसता और कभी कभी तो पूरा दिन बिना कुछ बोले बिता देता है। गांव के लोग अनीता को सहानुभूति से देखते थे, लेकिन कोई भी उसकी स्थिति समझने की कोशिश नहीं करता था। रमेश के पागलपन का असली कारण अनीता को समझ नहीं आता था। वह सोचती थी कि शायद उसके पति का बचपन कठिन रहा हो या फिर कोई मानसिक बीमारी हो सकती है, लेकिन वह जानती थी कि प्यार और समर्पण से सब ठीक किया जा सकता है। कई बार अनीता को समाज के ताने सुनने पड़ते थे। गांव की महिलाएं उसकी स्थिति का मजाक उड़ाती और पुरुष उसे बेचारी समझते थे। फिर भी अनीता ने कभी हार नहीं मानी। वह रमेश का ध्यान रखने में कोई कसर नहीं छोड़ती थी। उसे विश्वास था कि रमेश का पागलपन अस्थायी है और एक दिन वह सामान्य हो जाएगा। कहानी के मध्य में यह स्पष्ट होने लगता है कि रमेश के पागलपन के पीछे एक गहरी मानसिक बीमारी छिपी है, जिसे गांव वाले और खुद अनीता भी शुरू में समझ नहीं पाती। रमेश को एक ऐसी बीमारी थी जो गांव के सीमित संसाधनों में ठीक नहीं की जा सकती थी, लेकिन अनीता ने ठान लिया था कि वह रमेश को इलाज दिलवाएगी। एक दिन अनीता एक बड़े शहर के डॉक्टर से संपर्क करती है, जो मानसिक बीमारियों का विशेषज्ञ होता है। वह रमेश को लेकर शहर जाती है, जहां डॉक्टर बताते हैं कि रमेश को बचपन में एक गहरा सदमा लगा था, जिसके कारण उसकी मानसिक स्थिति बिगड़ गई थी। अनीता रमेश का इलाज शुरू करवाती है। इलाज के दौरान कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, लेकिन धीरे धीरे रमेश के व्यवहार में सुधार आने लगता है। हालांकि गांव में कुछ लोग इसे अस्वीकार कर देते हैं और उसे पागल समझते रहते हैं, पर अनीता अब लोगों की बातों पर ध्यान नहीं देती। उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि उसका पति ठीक हो रहा था। आखिरकार इलाज के कई महीनों बाद रमेश काफी हद तक सामान्य हो जाता है। वह अब गांव के लोगों के बीच सम्मान से रहने लगता है और अनीता के साथ एक खुशहाल जीवन जीने लगता है। हालांकि उसकी अजीब हरकतें कभी कभी अब भी दिखती है, लेकिन अब वह समाज में मजाक का पात्र नहीं होता है। कहानी यह संदेश देती है कि समाज के ताने और परेशानियों के बावजूद अगर हम किसी को सच्चे दिल से समझने और प्यार करने की कोशिश करें तो सबसे बड़ी कठिनाइयों को भी पार किया जा सकता है। अनीता की दृढ़ता और धैर्य ने न केवल रमेश को ठीक किया, बल्कि उनके रिश्ते को और मजबूत बना दिए।
यह कहानी मानसिक स्वास्थ्य, सामाजिक अपेक्षाओं और रिश्तों में धैर्य और विश्वास की महत्ता को रेखांकित करती है।